हेलो फ्रेंड, आज मैं बात करने वाला हूँ Mental Health के बारे में। जैसा कि आज का समय चल रहा है, इस समय मुझे लगता है कि हमको फिज़िकल हेल्थ के साथ साथ Mental Health पर भी बहुत ध्यान देने की ज़रूरत पड़ गई है। क्योंकि जैसे आज चाहे वो स्कूल गोइंग स्टूडेंट्स हो या बिजनेसमैन हो या हाउसवाइफ या वर्किंग पर्सन या सेलिब्रिटीज़, बहुत सारे ऐसे केसेस सुसाइडल के आ रहे हैं। लोग सुसाइड कर रहे हैं, डिप्रेशन में हैं। तो ये सब बातों से हमको पता चल रहा है कि कहीं ना कहीं Mental Health अफेक्ट हो रही है। तो Mental Health की तरफ ध्यान देने के लिए सबसे पहले अपने को ये पता होना चाहिए कि हमारी Mental Health ठीक है कि नहीं, या कहीं डिस्टर्ब तो नहीं हो रही। तो उसके भी सिम्टम होते हैं, जैसे फिजिकल हेल्थ के सिम्टम होते हैं, आपका बीपी बढ़ने लगता है या शुगर हो जाती है या थायराइड बढ़ जाती है या कैल्शियम बढ़ जाता है। तो ऐसे ही अगर आप छोटी-छोटी बातों पे इरिटेट हो रहे हैं, आपका मन काम में नहीं लग रहा है, नींद नहीं आ रही है, निगेटिविटी बढ़ रही है, एंग्जाइटी बढ़ रही है, ओवर केयर कर रहे हैं, ओवर फियर कर रहे हैं, तो ये सब बातें बताती हैं कि कहीं ना कहीं हम मेंटली वीक होते जा रहे हैं। तो Mental Health को इम्प्रूव करने के लिए हमें ज़रूरी है कि हम अपना मेंटली Digestion ठीक करें। जैसे कि फिजिकल हेल्थ को मेंटेन करने के लिए हमें Digestion सही रखने की ज़रूरत होती है, क्योंकि बहुत सारी लगभग 90% बीमारियां केवल इस वजह से होती हैं कि लोग जो भी फूड इनटेक करते हैं वो ठीक से डाइजेस्ट नहीं कर पाते।
और वही इनडाइजेशन की वजह से कई सारी प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है। ऐसे ही आजकल मेंटली हम बहुत सारी चीज़ें डाइजेस्ट नहीं कर पा रहे हैं। मेंटली डाइजेस्ट नहीं करने का मतलब जैसे हमने किसी को कोई काम कहा, उसने नहीं सुना या लेट किया, हम जो एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो हमारे एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंग बिहेव नहीं कर रहा, रिस्पेक्ट नहीं कर रहा, तो ये इस तरीके की चीज़ें जब हमें पता लगती हैं या जब हमारे सोचने में और चीज़ों के होने में डिफरेंस दिखने लगता है तो उसको डाइजेस्ट करना आना चाहिए। अगर उसको डाइजेस्ट नहीं कर पाएंगे तो फिर वो सारी चीज़ें इरिटेशन में, गुस्से में कन्वर्ट हो जाती हैं और उसी गुस्से को हम अपने दिमाग में भी रख लेते हैं, उन सारी बातों को याद भी रख लेते हैं और बार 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 सोच के या बार बार लोगों को बता के हम अपने आप को इरिटेट कर रहे होते हैं। यही कंटिन्यूस इरिटेशन हमारी Mental Health को ख़राब करता है। तो <clears throat> Digestion की बात करें मेंटली तो ठीक वैसा ही है जैसे फिजिकल हेल्थ के लिए Digestion का हम ध्यान रखते हैं। जो चीज़ें डाइजेस्ट नहीं होती हैं उनको अवॉइड भी कर सकते हैं। कई सारे लोग अपना डाइट चार्ट बनाते हैं, उनके हिसाब से जो उन्हें अच्छी नहीं लगती या उनको मालूम है कि ये नुकसान करेंगी तो वो नहीं लेते। और डाइजेस्ट जब हो जाती है तो उसमें हमेशा जो भी इंटेक है आपका डिकम्पोजिशन होता है। जैसे ही वो पेट के अंदर गया उसमें से अलग-अलग चीज़ें हो जाती हैं, मिनरल्स, विटामिन, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, और फाइनली वेस्ट अलग हो जाता है। उससे फिर हम अपनी शरीर को हेल्दी रख पाते हैं और जो भी बीमारी है उनसे लड़ पाते हैं, इम्यूनिटी डेवलप कर पाते हैं। ऐसे ही मेंटली भी हमको हेल्दी रखने के लिए मेंटली Digestion को इम्प्रूव करना पड़ेगा। तो मेंटली Digestion को इम्प्रूव करने के लिए दो तीन बातें आपको ध्यान रखना है। जो भी व्यक्ति आपसे मिसबिहेव कर रहा है, आपकी बात नहीं मान रहा है या आपको बुरा भला कह रहा है, उसके बारे में पहले सोचें कि वो है कौन, उसका लेवल क्या है, उसकी सोच क्या है, उसकी कंडीशन क्या है, उसके अकॉर्डिंग आप बिहेव करें या उसके अकॉर्डिंग हम कंक्लूज़न निकाल के इरिटेट हों या गुस्सा हों। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि जिन लोगों से हमको मतलब ही नहीं होता है हम उनको छोड़ देते हैं, या कोई बहुत ज़्यादा पुअर कंडीशन में होता है उसको छोड़ देते हैं, कोई छोटा बच्चा होता है उसको छोड़ देते हैं, कोई बहुत बुज़ुर्ग होता है उसको छोड़ देते हैं, कोई नशे में रहता है उसको छोड़ देते हैं, कोई पागल होता है उसको छोड़ देते हैं। तो ये ऐसे लोग हैं जो अगर हमको कभी गलत कुछ कह जाते हैं या बुरा भला कह जाते हैं तो हम इनको बच्चा समझ के, पागल समझ के, बुज़ुर्ग समझ के, कमज़ोर समझ के, ना समझ समझ के छोड़ देते हैं। तो ये तो वो बात हो गई कि जे हमको वो अंदर लेना ही नहीं है, वो छोड़ देना है। बाई चांस आपका कोई करीबी है, उसने आपकी बात नहीं मानी है या आपको बुरा भला कहा है जो आपको बुरा लगा है, तो उसके लिए दूसरी चीज़ ध्यान रखना है अपने को, वो ये कि उसका इंटेंशन ध्यान रखना है कि उसका इंटेंशन क्या है। क्योंकि दुनिया में जैसे मैं जहाँ तक समझता हूँ, आपके जो फ्रेंड्स होते हैं या आपका लाइफ पार्टनर होता है, वो आपकी सबसे ज़्यादा बेइज्जती करता है या सबसे ज़्यादा गलतियाँ आपकी बताता है, पर उसका इंटेंशन कभी गलत नहीं होता। तो अगर ऐसा कोई है जो आपका अपना है, आपका भला चाहता है, आपको सुधारने की वजह से कुछ गलत कह रहा है या बुरा कह रहा है, तो उसको ध्यान में रखें, उसको डाइजेस्ट करें, समझें कि ये सही कह रहा है या गलत कह रहा है, क्या इसके कहने का तरीका गलत है, बात सही है। ये सारी बातें हमको सोचना बहुत ज़्यादा। अगर बात सही है, तरीका डिफरेंट हो सकता है, हमको तरीका हो सकता है पसंद नहीं आया हो, बात सही हो तो सही बात को पकड़ो, तरीके को छोड़ दो।
तो ये इंटेंशन की बात हुई। तीसरी कंडीशन, उसकी कंडीशन नेचुरल है कि परिस्थितियों वश ऐसा कर रहा है। जैसे कोई बहुत ज़्यादा गुस्से में हो सकता है, हो सकता है कोई ऑफिस से आया, आते से ही उसको आपने कुछ काम बता दिया, उसने मना कर दिया मेरे को नहीं करना, तो उसकी कंडीशन अलग हो सकती है। हो सकता है उसका स्वास्थ्य ठीक नहीं हो, अपने स्वास्थ्य की वजह से परेशान हो, आपने कुछ बात कही उसने नहीं मानी या उसको रिस्पॉन्ड गलत किया, तो वो आपको समझ में आए। या बहुत ज़्यादा परेशान है किसी बात से, आपको नहीं बता पाया, आपने कुछ बात की, उसने रिस्पॉन्ड गलत किया। तो कंडीशनल अगर चीज़ें हैं तो इस बात को हमको समझना पड़ेगा कि वो नेचुरल कंडीशन में है कि उसकी स्थिति ठीक नहीं है, वो अंदर से कहीं ठीक नहीं है। अगर ऐसी स्थिति है तो फिर हमको समझना पड़ेगा, दूसरे दिन या किसी दूसरे समय में उससे उसी विषय पे बात करें, तब आपको पता चलेगा कि कौन सही था। इसके बाद अगर आप पता करते हैं तो फिर आपको अंतिम बात ये पता करनी है कि वो आपके रिस्पेक्ट में बात कितनी सही है। अगर आपको बात सही लगती है तो उसको एक्सेप्ट करें, उस पर काम करना शुरू करें और उसमें से जो अच्छी बातें हैं उसको निकाल के वेस्ट जो है, जो हमारे काम का नहीं है, जो हमारे नुकसान का है, उसको छोड़ दें। तो ये तो डाइजेस्ट करने का तरीका हुआ। पर कई बार ऐसा होता है कि बुरी बातें ही नहीं, अच्छी बातें भी हमको डाइजेस्ट करना ज़रूरी हो जाती हैं। कभी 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 लोग अच्छा कहते हैं पर वो हमारे लिए अच्छा नहीं होता है। आपकी किसी ने तारीफ़ कर दी, आपको बहुत अच्छा लगा, पर वो आपके भविष्य के लिए अच्छा नहीं है। जैसे अभी एक एग्ज़ाम्पल सामने आया था, एक मान लो कोई स्टूडेंट है, आईएएस या आईपीएस की तैयारी कर रहा है, उससे कोई बच्चा सवाल पूछने आया, उसने उसका अच्छे से जवाब दे दिया, उसकी माँ या पेरेंट्स ने उसको घर बुलाया, आप बहुत अच्छा पढ़ाते हो, आप हमारे बच्चे को समय दो। उसने अपनी तारीफ़ सुनी, उसको अच्छा लगा, तो वो डाइवर्ट हो गया। अब उसका एक घंटा कम हो गया अपनी प्रिपरेशन में से। तो कभी-कभी ऐसा भी होता है, हमको अच्छी चीज़ें भी डाइजेस्ट करना आना चाहिए, उनसे हमको ओवर एक्साइटेड नहीं होना है और अगर कोई हमको बुरा कह रहा है, कोई बात नहीं मान रहा है, तो उसको भी सोच समझ के डाइजेस्ट करके ही आप अपने दिमाग में रखें। और दिमाग में अगर आप वो बात आपको परेशान कर रही है तो बहुत दिनों तक रखने की ज़रूरत नहीं है। उसका एक ही तरीका है कि उसको बार-बार किसी को सुनाए नहीं, किसी से चर्चा नहीं करें ज़्यादा, क्योंकि हमारा जो दिमाग है उसमें एक नेचुरल प्रोसेस होती है कि वो समय के साथ सारी चीज़ें भूलता है। तो अगर उसको आप रिपीट नहीं करोगे, बार-बार याद नहीं करोगे, तो वो उसको डाइल्यूट कर देता है और वो हमको स्ट्रेस ज़्यादा नहीं दे सकता। तो स्ट्रेस फ्री रहने का एक तरीका है, चीज़ों को डाइजेस्ट करें, हेल्दी रहें, हैप्पी रहें। Thank you.